हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम square root फाइंड करना सीखेंगे, वो भी irrational number का। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। जैसे कि आपको यहाँ पर कुछ नंबर दिख रहे होंगे, root three, root one hundred and twelve, root twenty six point five. अगर हमें इसका square root फाइंड करना है तो किस तरीके से करेंगे, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम थ्री का square root फाइंड करना सीखेंगे। तो इसको फाइंड करने के लिए हम long division method का यूज़ करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। तो थ्री को सबसे पहले हम इस फॉर्म में लिख लेते हैं। यहाँ पर हमारा थ्री आ जाएगा, ठीक है। अब हमें करना क्या है, हमें ये पता है कि वन का जो स्क्वायर है वन होता है, टू का स्क्वायर फोर होता है, ठीक है। अब थ्री से पहले किसका स्क्वायर आ रहा है, वन का, ठीक है। वन का वन होता है, टू का फोर होता है, ये तो ज़्यादा हो जाएगा, तो हमें क्या करना पड़ेगा, वन का लेना पड़ेगा। तो यहाँ आ जाएगा वन, वन ज़ा वन, ठीक है। अब सब्ट्रैक्ट कर देते हैं इसे, तो थ्री में से वन सब्ट्रैक्ट किया तो टू आ जाएगा, और यहाँ पर जो नंबर हमने ऊपर लिखा है वही इसमें ऐड करके नीचे लिख देंगे, ठीक है। अब हमारे पास तो कोई नंबर बचे नहीं है, तो यहाँ पर डेसिमल लगा देंगे और यहाँ पर ज़ीरो का एक पेयर लिख देंगे, ठीक है। अब हमें जितने डिजिट में आंसर चाहिए, मतलब जितने डेसिमल प्लेस में आंसर चाहिए उतने ही पेयर लिख देंगे। तो यहाँ पर मैं एक और पेयर लिख देता हूँ और एक और पेयर लिख देता हूँ, तो इससे हमारा जो आंसर आएगा वो थ्री डिजिट प्लेस पे आएगा, ठीक है। तो अब स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट पेयर जो हमारा था उसको नीचे लिख देते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा टू हंड्रेड। अब हमें करना क्या है, यहाँ पर एक ऐसा नंबर लिखना है जिसको उसी नंबर से मल्टीप्लाई करने पे या तो टू हंड्रेड आ जाए या उससे कम आना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इसको मल्टीप्लाई करता हूँ टू को सिक्स से। सिक्स से अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये कितना हो जाएगा, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, थ्री कैरी, ये हो जाएगा हमारा कितना ट्वेल्व और ये फिफ्टीन, ठीक है। अब मैं सेवन से करता हूँ, तो सेवन से करूँगा तो कितना आएगा, यहाँ सेवन लिखना पड़ेगा, तो ये सेवन इंटू सेवन, तो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, फोर कैरी, और ये हो जाएगा फोर्टीन और ये एट्टीन, वन हंड्रेड एट्टी नाइन। अगर मैं एट लिख के करता हूँ तो ये दो सौ से ज़्यादा आ जाएगा, तो हमें क्या करना पड़ेगा, सेवन लिखना पड़ेगा यहाँ और सेवन लिखना पड़ेगा यहाँ, और यहाँ कितना आ जाएगा वन एट्टी नाइन। अब इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये कितना हो जाएगा इलेवन हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप वही है, ऊपर जो नंबर लिखा है वो इसमें ऐड करके नीचे लिख देंगे, तो ये हो जाएगा थर्टी फोर, ठीक है। और नेक्स्ट पेयर हम इसके साथ लिख देंगे, तो ये हमारा इलेवन हंड्रेड हो गया। तो सेम स्टेप हमें यहाँ भी अप्लाई करना है, यहाँ पर वो नंबर लिखना है जिसको उसी नंबर से मल्टीप्लाई करने पे या तो इलेवन हंड्रेड आ जाए या उससे कम आना चाहिए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो थ्री फोर, इसके आगे अगर मैं थ्री लिखता हूँ तो थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और ये हमारा टेन, तो वन थाउजेंड ट्वेंटी नाइन आ रहा है, ठीक है। अब इसको फोर लिख के देख लेता हूँ मैं, three four four, four four ज़ा सिक्सटीन, सेवनटीन और ट्वेल्व और थर्टीन, तो ये तो ज़्यादा आ रहा है, तो हमें क्या करना है, थ्री लेना पड़ेगा। तो यहाँ थ्री आ गया, तो यहाँ भी थ्री आ जाएगा और ये कितना हो जाएगा वन ज़ीरो टू नाइन। इसको सब्ट्रैक्ट किया तो हमारे पास ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारा सेवेंटी वन। अब नेक्स्ट पेयर हमारा जो है ज़ीरो का, उसको नीचे उतार लेते हैं, तो यहाँ पर ये डबल ज़ीरो हो गए। अब जो नंबर हमने ऊपर लिखा है थ्री लिखा है, ठीक है, तो थ्री इसमें ऐड करके नीचे लिख देते हैं, तो ये कितना हो जाएगा थ्री फोर सिक्स। अब हमें सेम स्टेप यहाँ अप्लाई करना है, यहाँ पर वो नंबर लिखना है, या तो सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड आ जाए या फिर इससे कम, ठीक है। तो उसके लिए हम यहाँ लिखते हैं थ्री फोर सिक्स, इसको मैं टू टू लिख के देखता हूँ, तो टू से करूँगा तो ये कितना हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, ट्वेल्व वन कैरी एट नाइन और ये सिक्स, ठीक है। अब मैं थ्री लिख के देख लेता हूँ, three four six three, three से करा तो नाइन एट वन थ्री और वन ज़ीरो, ये तो ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो हमें करना क्या करेगा, दो लिखना पड़ेगा, तो यहाँ दो आ जाएगा, यहाँ भी दो आ जाएगा और ये कितना हो गया सिक्स नाइन टू फोर। तो इसी मेथड को हम अप्लाई करते हुए हम आगे के डिजिट भी निकाल सकते हैं। अगर हमें थ्री डिजिट प्लेस तक चाहिए तो हमने तीन पेयर लिख दिए ज़ीरो के, अगर दो डिजिट प्लेस तक चाहिए होता तो हम दो पेयर ही करके छोड़ देते। तो ये रूट थ्री की जो वैल्यू है वो क्या होगी वन पॉइंट सेवन थ्री टू। कुछ और नंबर के Square root देखते हैं अब। नेक्स्ट हमारा है वन हंड्रेड एंड ट्वेल्व, हमें इसका Square root फाइंड करना है, तो same long division method apply करेंगे। तो यहाँ लिख लेते हैं हम इसको, इस फॉर्म में लिख लेते हैं वन वन एंड टू। अब हमें करना क्या है, राइट साइड से दो दो डिजिट का एक पेयर बना लेना है। तो यहाँ से एक पेयर बन रहा है और यहाँ से सिंगल वन बच रहा है, ठीक है। तो हमें ये याद होना चाहिए वन का स्क्वायर तो वन होता है, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन। पहले स्टेप के लिए हमें ये देखना है जो हमारा ये पेयर है लेफ्ट वाला वन है, ठीक है, तो वन का स्क्वायर वन होता है, तो हम क्या करेंगे वन वन ज़ा वन।
तो ये हमारा ये आ गया। तो इसको करूँगा मैं तो ये ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। और जो नंबर हमने ऊपर लिखा है वही इसमें ऐड करके नीचे लिख देना है, और जो नेक्स्ट पेयर है हम यहाँ उतार लेंगे, तो ये हो जाएगा हमारा ट्वेल्व, ठीक है। अब हमें यहाँ ऐसा कोई नंबर लिखना है जिससे मल्टीप्लाई करने पे या तो ट्वेल्व आ जाए या उससे कम आना चाहिए। तो अगर मैं यहाँ पे वन भी लिखता हूँ तो इससे मल्टीप्लाई करूँ तो ट्वेंटी वन आ जाएगा, वो तो ज़्यादा हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, ज़ीरो ले लेंगे, यहाँ पर ज़ीरो ले लेंगे तो ऊपर भी ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। उससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो ही आता है, तो इसको माइनस कर देंगे तो ये हमारा ट्वेल्व बचा नीचे, और जो नंबर ऊपर लिखा है वो नीचे ऐड करके नीचे लिख देंगे तो ये ट्वेंटी आएगा। अब नेक्स्ट स्टेप में हमें करना क्या है, हमारे पास कोई नंबर नहीं है तो यहाँ डेसिमल लग जाएगा, ठीक है। डेसिमल लगने के बाद यहाँ पर ज़ीरो का एक पेयर उतार देंगे, क्योंकि यहाँ डेसिमल के बाद तो हम कितने भी पेयर लिख सकते हैं ज़ीरो के, एक पेयर, दो पेयर, ठीक है। अगर मेरे को दो डिजिट प्लेस में आंसर चाहिए तो ये मैंने ये वाला पेयर यहाँ उतार दिया। अब हमारे पास ट्वेल्व हंड्रेड हो गया है, तो इसके आगे एक ऐसा नंबर लिखना है और उसको उसी से मल्टीप्लाई करके देखना है कि ट्वेल्व हंड्रेड आ रहा है या उससे कम। तो टू ज़ीरो को मैं क्या करता हूँ, फाइव से मल्टीप्लाई करके देख लेता हूँ पहले। तो फाइव से करूँगा तो यह आ जाएगा ट्वेंटी फाइव और टेन ये आ रहा है। अगर मैं सिक्स लिखता हूँ, सिक्स सिक्स द थर्टी सिक्स और ये ट्वेल्व, तो ये तो ज़्यादा हो जाएगा सिक्स वाला, तो हमें फाइव लेना पड़ेगा। तो ये फाइव यहाँ आ गया और फाइव ऊपर आ गया, तो यहाँ कितना लिख देंगे, वन ज़ीरो टू फाइव। अब इसको सब्ट्रैक्ट कर देते हैं तो ये कितना बचेगा हमारा, वन सेवेंटी फाइव हो गया, ठीक है। अब जो नंबर हमने ऊपर लिखा था वही इसमें ऐड करके नीचे लिख देते हैं, तो ये कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड एंड टेन हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट पेयर जो है ज़ीरो का मैंने यहाँ उतार लिया, ये आ गया, ठीक है। अब इसके लिए भी हम सेम स्टेप अप्लाई करेंगे, यहाँ पर एक नंबर लिखना है तो टू वन ज़ीरो, तो इसके पास मैं एक बार सेवन से मल्टीप्लाई करके देख लेता हूँ। सेवन से करूँगा तो ये जाएगा forty nine seven one four ये आ रहा है। तो एट लिख के देख लेता हूँ, टू वन ज़ीरो के आगे एट, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, एट और ये सिक्सटीन, ठीक है। अगर मैं नाइन लिखता हूँ तो वो इससे बड़ा हो जाएगा, तो मैं कह लूँगा एट ले लेता हूँ, तो यहाँ एट आ गया और यहाँ पर आ जाएगा वन सिक्स एट सिक्स फोर, ठीक है। तो हमारा जो दो डिजिट प्लेस में है इसका आंसर आ गया हमारा टेन पॉइंट फाइव एट, इसका Square root हो जाएगा। अब एक और क्वेश्चन देखते हैं। अब देखते हैं कि अगर हमें कोई नंबर डेसिमल में दे रखा हो जो कि नॉन परफेक्ट स्क्वायर हो तो उसका Square root किस तरीके से फाइंड करना होगा। तो इसमें भी हम सेम वही मेथड अप्लाई करेंगे, लॉन्ग डिवीज़न। तो इसमें लिख लेते हैं हम, इसको मैं इस तरीके से लिख लेता हूँ टू सिक्स पॉइंट फाइव, ये हमें दे रखा है, ठीक है। अब हमें करना क्या होता है, यहाँ पहले पेयर बनाना होता है, लेकिन हमारे पास यहाँ डेसिमल है, ठीक है। तो हमें पता है डेसिमल के बाद हम कितने भी ज़ीरो लगा सकते हैं, ठीक है, कितने भी ज़ीरो लगा सकते हैं। और ये भी चीज़ हमें याद रखनी है कि यहाँ पर जो पेयर बनेंगे वो दो दो डिजिट में बनेंगे, ठीक है। डेसिमल के बाद जो पेयर बनेंगे वो दो डिजिट में ही होने चाहिए। तो यहाँ पर एक, दो और तीन, अगर मैं तीन प्लेस में इसका आंसर निकालना चाहता हूँ तो मैंने तीन पेयर बना लिए, ठीक है। और इससे आगे क्या दे रखा है, ट्वेंटी सिक्स। तो ट्वेंटी सिक्स जो है वो किसके स्क्वायर के नियरेस्ट है, फाइव का स्क्वायर अगर मैं करता हूँ तो ट्वेंटी फाइव होता है, सिक्स का करता हूँ तो थर्टी सिक्स, तो हमें फाइव का लेना पड़ेगा। तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, इसको सब्ट्रैक्ट किया तो इसमें से वन आ गया। अब जो नंबर हमने ऊपर लिखा वो ऐड करके भी लिखना होता है, तो ये टेन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमें यहाँ पर कोई नंबर चाहिए होगा, उससे पहले हम क्या करेंगे, डेसिमल ऊपर लगा देंगे और जो नेक्स्ट पेयर है वो हम यहाँ लिख देंगे फाइव और ज़ीरो, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, वन और ज़ीरो के आगे हमें कोई ऐसा नंबर लिखना है जिसको उसी से मल्टीप्लाई करने पे या तो वन हंड्रेड फिफ्टी आ जाए या उससे कम आना चाहिए, ठीक है। तो वन ज़ीरो के आगे मैंने कौन सा नंबर ले लिया, अगर मैं वन लेता हूँ तो वन से करूँगा तो ये कितना आ जाएगा, वन ज़ीरो वन आ जाएगा। और यहाँ पर अगर मैं टू लेता हूँ तो फोर ज़ीरो टू, तो टू हंड्रेड एंड फोर, ये तो ज़्यादा हो जाएगा तो मेरे को वन ही लेना पड़ेगा। तो यहाँ भी वन हो गया, तो वन ज़ीरो वन सब्ट्रैक्ट किया इसे तो ये हमारा फोर्टी नाइन हो गया। और जो नंबर मैंने ऊपर लिखा है वो इसमें ऐड करके मैंने नीचे भी लिखना है, ठीक है। अब क्या करना है, नेक्स्ट पेयर जो है मैंने यहाँ उतार दिया, डबल ज़ीरो हो गया। सेम स्टेप अप्लाई करेंगे तो वन ज़ीरो टू के आगे मैं अगर थ्री लिखता हूँ तो थ्री से मल्टीप्लाई करने पर नाइन सिक्स ज़ीरो थ्री, ये तो कम आ रहा है, तो वन ज़ीरो टू के आगे फोर लिख देते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा सिक्सटीन नाइन ज़ीरो फोर, ठीक है। अब ये भी कम है तो फाइव लिख के देख लेते हैं, वन ज़ीरो टू फाइव और फाइव, तो फाइव से करूँगा तो ये आएगा ट्वेंटी फाइव ट्वेल्व और ये फाइव, ये तो ज़्यादा हो रहा है तो हमें क्या फोर ही लेना पड़ेगा, तो यहाँ फोर आएगा और यहाँ भी फोर आ जाएगा, तो ये आएगा फोर ज़ीरो नाइन सिक्स। इसको सब्ट्रैक्ट किया तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा फोर ज़ीरो एट, ठीक है। और इसी तरीके से मैं अगर आगे भी आंसर निकालना चाहूँ तो सेम स्टेप मेरे को अप्लाई करने पड़ेंगे, तो मैं इसका आंसर दो डिजिट में ही निकालता हूँ, तो फाइव पॉइंट वन फोर जो है वो इसका Square root हो जाएगा। तो इस तरीके से हम किसी भी irrational number का Square root फाइंड कर सकते हैं, वो भी Long Division method की मदद से। उम्मीद है आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.